हेलो स्टुडेंट्स अज असी जड़ा टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं ओ टॉपिक है जी हाइड्रो स्टैटिक ट्रांस्मिशन लास्ट लेक्चर दे वेच असी हाइड्रॉलिक सिस्टम दे जिनने कॉंपोनेंट कॉंपोनेंट्स ने उनना बारे पढ़ लिया सिगा सारा और केड़े केड़े कॉंपोनेंट इसका यूज कर दे है तो आघने लेक नमा टॉपिक है पहले study नहीं किता होएगा, ना सी CBT ची study किता होएगा, ना यह सी किसे हो topic जा BTHP वोगाराच study किता होएगा, सिरफ असी RHE, THEM ची study करांगे अदे बारे, क्योंकि है ही tractor-then-all related, क्यों अपने tractor-then-all related hydro-static transmission है, इस करके अपानू RHE study करांगे, सो कैंदे की ने, agricultural machineries produced in our country are equipped with conventional system that is clutch, gearbox, differential, reduction gearbox, etc. केंदे इंडी निया भी एग्रीकाउचर मशीनरी ने अपने ट्राक्टर हो गे इसतो इलावा हमेद्धार रस्चर चिया हो याँ या अपां अभीहां, अभीहां मचिना कैता, या बाग्या थीडियां सिस्टम्री इत क्लच पावर नूंग ábर और लिवीज तक पंचान डे लई वीज तक ट्रांसमीड करते पर यहां और इज की कह यह कर कंगी ए गेरढिए उश अपनी पावर नू अग्गे ट्रांस्मीट कर देयां पावर नू अग्गे पंचान ने बट दी मशीन्स पर ड्यूज जिन दी फोरन कंट्रीज आर स्लोली स्विचिंग ओवर टू दी हाइट्रोस्टेटिक ट्रांस्मिशन अपना जड़ा सारा पावर ट्रांस्मिशन दा सिस्टम है अध्यंटी हाइट्रोस्टेटिक ट्रांस्मिशन दे बाइड्रोस्टेट्रीज ट्रांस्मिशन सिस्टम सिगा जिरे चोनाने कलच गेर बोक्स डिफरेंशियल एद्दा दी चीज़ा नू परे करता एद्दा दी चीज़ा नू अवे करता ते ओधी जगा की लेयां दा हाइड्रो स्टैडिक क्योंकि ट्रांस्मिशन तुसी अपने cbt दे वेच पाड़ चुकी हो वी ट्रांस्मिशन ता मतलब वे इंजन दी पावर नू आव वीव तक बनचाने हा रादे वेच कलाच लगाने हा गेर बोक्स लगाने हा प्रोपेलर शाफ्ट लगाने युनिवर्सल जॉइंट लगाने ह सिफेरेंशीय लगाने यह चाहे ऑप सट्रेंश नाल है hydraulic transmission replaces clutch gearbox differential reduction gearbox etcetera केंदे ही ड्रो स्टैटिक transmission जिनना गडियां देच लग जया ना ना गडियां देच नाए क्लाच लांदी लोडे नाए gearbox लांदी लोडे ते नाए डिफ्रेंशियल लांदी लोडे मतलव एद दाधा स्टमीसिंटम आप लगाता जिदा हईडरॉलिक पावर देना न आली सारी सारी पावर सेडिशन्टम दोगे ट्रांस्टमिट करता प्या सिथा iso कि कहन दियो फॉर वी स्टडी हावडरी सिस्टम हाइट्रो स्ट्रीक करिए वी हाइड्रो स्टैटिक ट्रांस्मिशन है कि पहले ना पाइदे अड्वांटेज पाड़ दिए वियादे फाइदे की ने क्योंकि ये किसे चीज दा फाइदा तो पहले पता हो एगा ना तुसी उन्हों जादा करो सिटी दे नाल पड़ोगे वियादा फाइदा है वे सो पहले अपा गाल कर दे याँ अड्वांटेज इस दी पहले की केंदे ने दी कंप्लीट सिस्टम इस लाइटर इन वेट दे डेड़ वेट अफ दी वेहिकल इस रेड्यूस्ट सब तो पहले ना ने की किया जी वी है जड़ा हाइड्रो स्टेटिक ट्रांस्मिशन है ना ए दी गल कर दे में जाया ट्रेक्टर से फेल्ड़ ना पघ्रीडेवर के तर्फ mentioning भुश थि प्र कौण सरां संगे जेटेः उन लगानिया पहले देग्या थे ट्रेक्टर दा वेट अंपने आपक्ट गया है आपने अपकाट गया सो अने पहला इडवंटेज के यृज यहीप है कि पहली दूजी ड्वंटेज machine can be driven at any speed that is speed is variable डिए मशीन जड़ा ट्रेक्टर हे है पाइदेख़ कर दो, ट्रेक्टर लगां के Employees सब्सक्राइज, ज सब उकल लगां के मएच भरसे कर दम सक सक की ते कि सब्सक्राइज मतलब मानलोज था यर्डेयर करता ambassador by बदाने या क्योंकि अपका गड़ी दी स्पीड नूब तरान्समिशन दे वेच जिड़ा पंप लगा है उस पंप दी स्पीड नूब कटा आके या वदा के वहिकल दी स्पीड नूब गड़ी क्योंकि गेरवोक्स दे यहा इंडरो फालोगो किरना है एक गड़ी द पार चाट गया एक अपका स्पीड नूब इप नो दीकलटी इनप प्रोवाइडिंग ड्राइव टू इट एीड ब्रॉस नूप अब अगेफिट करना आय arriv में जिननी मर्जी दूर क्यों क्योंकि वेल नू जिनि पावर देनी ना ऊ सी हाईड्रॉॉ पावर देनी कोई दा दी कोई घाल नहीं, कोई प्रपेलर लगड़नी लगनी, कोई तवा अथे गेर बोक्स नहीं लगने, कोई उनिवर्सल जवाई नहीं लगने, कोई डिफरेंशियल नहीं, इस करके वील नू किते भी फिट किता जा सकता है, किसे भी डिस्टेंस ते फिट किता जा सकता है, कोई सानो डिफिकल्टी नी हो एगी, उनू ड्राइब दे लिएंदे वेच, वन लिवर कंट्रोल, ेजि तू अपरेट, मतल्ब पूरे दा पूरा सिस्टम जड़ाना, उन्हों सी एक लिवर देना कंट्रोल कार सकते हैं, मतलब उन्हों प्रेट करना easy है, असी लिवर नू प्रैस करके, एक लिवर दी मदद देना सारे दा सारा सिस्टम जड़ा है, उन कं पहुँ चाने है, फ़ेल की दिए करता है, पावर फemen ह्लाइवील नुक्लाइवील देता ह्लइ ती सिसदे पाड़ पार्ड कापड़ आया साधी नीड दे कोडिंग उस तो बाद पावर गेर बोक्स चो बार निकल एक शाफ्ट को आई उस शाफ्ट ने पावर दिती युनिवर्सल जवाई नू युनिवर्सल ने प्रोपैलर नू प्रोपैलर ने फिर युनिवर्सल नू युनिवर्सल तो बाद फिर डिफ्रे साइस दोएगा रिडियूसी शॉक लोड जएधों भी वहिकल मूव करता है ऊधों जड़े शॉक लगदा है वहिकल नू चटका लगदा है उनू भी अपां चन्दे लई उन्नों वियसी कटा सकते हैं विद धी हेल्प ओफ दिस सिस्टम एजड़ा हाइड्रो स्टैटिक ट्रांस्मिशन है गडी नूँ चटके वगारा लगन्तों भी बचाएगा क्योंकि चटका दो लगदा जिरो आपा वहिकल दी स्पीड नू काट कर दें बाद कर यहां मालो सी गेर बाता यकदम गेर बागे यकदम रेज दिन यहां तो वहिकल नूँ चटका लगदा है यह इस ते गेर भूक से आई नहीं है इस करके कोई शोग बगारा लगन्दा खत्राशान नों जिड़ा है वो नहीं हैगा सेवंध पॉइंट हाई टॉर्क प्रवाइड कर सकता है तो यह वी एक बेनिफित हो गया अगए अगए आगया जी इलिमिनेट कलच एंड लार्जर गेर ट्रेंस एट अट अड़ वांटेज की आ गया वे इक लगारा लगांदी सानू लोड नहीं पई जेड़ा गेर बोक्स वी हाट गया तो गलाच भी मेंटेनस कोस्ट वे जड़ी मेंटेनस कोस्ट एदी हो काटे मेंटेनस कोस्ट काट क्यों है क्योंकि है है हाइड्रॉलिक प्रिंसिपल ते कम करता है जेड़ी चीज हाइड्रॉलिक प्रिंसिपल ते कम करेगी ओधी मेंटेनस कोस्ट हमेशा काट हो एकी रीजन की है दे तो आडवांटेज की होगे है ट्रॉल स्टैटिक्स ट्रांस्मिशन दे वह जड़ा कंप्लीट सिस्टम में एक त्यों पहले का लाइट इन वेट इस करके वही कहले वेट काट गया किसे भी स्पीड आपनों चला सकते हैं वील सी किसे भी डिस्टेंस ते फिट काट सकते हैं ए उन्हों भी असी लिमिनेट काट सकते हैं बार काट सकते हैं मेंटेनस कोस्ट जड़ी है ओ काटे इस सिस्टम देवेच सो एस यह दे बेनिफिट हून आपा गल एक दिखू जी काटा डाइग्राम एह न नहीं डाइग्राम दुखा आता है एक मोटर है मोटर है नाल यादे पर ठीक है जी पंप तो बाद इंजन इस यू लगगा है एक्सलेटर पैड़ा दे ब्रेक पैड़ा दे मतलब कि यह एचस्टी कंट्रोलर मतलब हाइड्रोस्टेटिक ट्रांस्मिशन कंट्रोलर की कहना चांदे ने हो वे जिरे अपना डिफरेंशियल है न ओधी जगा ते क यह जड़ा पंप है यह स्पेशल टाइब दा पंप है थोड़ा तुसी अदर पंप पहले नहीं देख्या होएगा यह न उसी कहने है स्वेश प्लेट टाइप पंप एदे बारे भी गाले कर दिया अगे इंजन ने पावर प्यादा किती इंजन ने पावर प्यादा करके अगे पंप नू पावर देती उस पंप ने की किता अपने अंदर जड़ा हाइड्रॉलिक फ्लिवड सिगा उनू पंप किता थे पंप करके अगे मोटर नू देता ठीके उस मोटर ने की किता अगे जड़ा डिफ्रेंशियल दा गेर से गा उनुच लाया डिफ्रेंशियल नूच कमाया ठीके डिफ्रेंशियल ने पावर वीर्स नूँ देती अधा कम करता कुछ हाइडरो स्टैटिक ट्रांस्मिशन मतलब इंजन दी पावर एक पंप नू जाओगी पंप अपनी पावर देना मोटर नू चलाओगा मोटर अपनी पावर देना दिफ्रेंशियल नू चलाओगी जिरू दिफ्रेंशियल चलेगा ते पावर जडिए दोनों पास से मूव होए eche actual differential नहीं हुनधा, एक differential एक आश्ट गियर लगगा रहा है। औरٌ वेस्ट बीडिवरेंश्चियल लगता. So, एए न टोड़ा system तो jut ben, hydrostatik transmission. मतलब hydraulic power देनल असी engine दी power वीज-टाक बन्झाया। वर्किंग चाहिं, कहते हैं, इन फिगर power travel train 4 wheel drive machine-asig been shown. जरी एना ने फिगर दखाई सी कि यो लाइन डाइगराम सी का लाइन डाइगराम तो नो विद्धा करता है यू विल सी ए हेवी द्यूटाली moved directly to the engine केंदे दूसी की दिखोगे एक heavy duty pump हे अ हेवी द्यूटाली मजी के हाई इनमजन देनाल टे के लिच आईगराम अनम इनमजन देनाल की सीजे जेपरोन ठेकर देकर सीचिती ममद्यन दे नमजन लिक मोटर स्विच ड्राइव दी वीज शाफ्ट हुन एरे च दो जरीके ने जानता एज़ी मोटर है एक कले कले वील नू भी लाग सकती है या असी अथे लगा के पावर नो गे ट्रांस्मिट भी कार सकते हैं एह उन साथ देवे वे यसी मोटर कले कले वील नू प्रवाइड करनी है या एक मोटर देना दो चिजा चलानी है ओदे वासे साम उन डिफरेंशियल गिया रथे प्रोवाइड करना पेगा डिफरेंशियल जिड़ा है और वासे लगाना पेगा जिए अपा एक पंप मोटर यूज कर दे पे आँज जा पाएद्दा कर सकते हां हार इंडिव वाल पंप दे उपपर एक स्पीड कंट्रोल वाल फिट होएगा क्योंकि यसी एडवांटेज दे विच पड़या सिगा आपा स्पीड नू कटा वदा सकते हां थ्रू विच हाइड्रॉलिक फ्लिड अंडर प्रेशर इस सेंट थ्रू पाइपिंग टू हाइड्रॉलिक मोट और उस वाल फिड़नेश स्पीड नू कटा आके या वदा आके हाइड्रॉलिक मोटर जड़ी है ओदर असी तेल नू पे जांगे विच ट्राइव दी वील शाफ्ट जड़ी की करेगी वील शाफ्ट नू ड्राइव करेगी थ्रू स्पीड कंट्रोल वाल फिड़ने hydraulic oil नो pump करना है only speed ते तो अब वहिकल चलना है that is if the hydraulic fluid pressure is increased the speed of hydraulic motor is increased in case pressure is decreased the speed correspondingly correspondingly decreases can तो पाव की ये simple जी चीज़े कोई ओखा निया रिच engine ने power पैदा करके pump नो देती pump ने की किता hydraulic fluid नो pressurize किता pressurize करके भी जेता motor देवेच जी एक motor लगिए ते इक motor नो नोपे जेगा है जे चार motor नो पे जेगा हूं जिन्नी speed ते pump motor नो तेल पे दहा पया है hydraulic oil पे जधा पया है उननी speed ते motor ने चलना है उननी speed ते motor चलना दा मतलब कि ये वही ख़िदी speed होननी होएगी जिद्न है इसस स्पीड नों कटा वांगे या विदा वांगे साड़े वही कर दी स्पीड जड़ी है ओवी कट जाएगी ते ओवी वाज जाएगी इस तरह जड़ा एस सिस्टम जड़ा है यह काम करता है हूँ अपा गाले कर दी है वी जड़े चापा एरेच जड़ा पंप यूज कर दे पर यह ओ पंप केड़ा है ओ पंप आंता जी स्वैश प्लेट टाइप पंप एह देखो जी एह पंप है इस चीज मों सी कहने है स्वैश प्लेट जड़ी अथे प्लेट लगी है साइड ते इस प्लेट नुँ अपां स्वैश प्लेट करने है जड़ी एंगल ते लगए हो यह अंदर जड़े लगए ने पाइप से लगए ने जड़ी यह अंदर पिस्टन ने ठीक है जी एदर साइट दे किए ड्राइव शाफ्ट है तो उसी देख सकते हो एह जड़ी कुम्दे पे ने पिस्टन ने ते नाली किए एक स्वैश प्लेट अटेश कीती हो ने जड़ी साइड ते दिखानते पे ने एह स्वैश प्लेट है एदे कम करनदा प्रिंसिपल की ए जिद्दा जिद्दा वी असी ड्राइव शाफ्ट नू कमान ने या एदा एक एंगल होंदा है स्वैश प नीचे जड़ी पिस्टन ने एदे ओपोजिट साइड थे ओ अंदर जानते पे ने पिस्टन जदो अंदर जानता है ना ओ फ्यूल नू तका मार दा है ते जदो पिछे आंदा है ओ प्रैशर दे लई मतलब एक तरह जिद्दा आपा पिश्कारीज रनने या पिश्कारीज से नाल कीए पिछे आध नाल पिस्टन्स थाचे ने इंडिविजवल पिस्टन ने सारे लग-Leag पिस्टन ने आना था कम किये मिर्म सिरफते सिरफ तेलने पंप करना इंग् instruments भी है ते औलेट विये ते आउट यए इंछ स्ग मारIGHT सी ऐंडेट रही है तो आया देलने बार यह जड़ा एंगल ते पाट लगगा है वह स्वैश प्लेट नीचे जड़ा पाट गोल वला वह स्लेंडर ब्लोक मतलब जिरे सारे स्लेंडर बांदों नहीं के हमागे पिस्टन तो आ नहीं पहले ही दासता सिंग किन खने और उज्डिया पाइप शेप भीचन नहीं अनुच पिस्टन S pump नो सी Swash Plate pump करने ऩा flow ये वेरिये बले flow नो सी गठावदा सकते है Swash Plate दे अंगल सी जिते मर्दी फिक्स कर लिये Swash Plate दे अंगल ते सारा सिस्टम जड़ा है काम करता है आज जैसी जड़ा topic स्टड़ी केता वो सी गा hydrostatic transmission मतलब आपा engine दी बावर नो वील्स ताक पंचाया, without using clutch, gearbox, differential, नवी चीज एक, नवी advancement है, जिदे बारे अपा study भी नी किता है, ना कलपना किती होएगी, भी अध्दा वियो हो सकता है, बिना clutch तो भी गड़ी चाल सकती है, ठीक है, एरिच advantage बढ़े पहले अपा, फिर आपा पढ़े यदी working, diagram अधा देख अभी किता कम करदा है, फिर आपा last देख लेए, अब यह पंप किड़ा यूज करते पे हैं, swash plate टाइप यूज करते पे हैं, ऐस दिगा तो आज दा lecture, बाकि यह सी next lecture study करांगे.